अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to food with Nimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही मज़े में होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। सर्दियों के मौसम की बस आमद ही आमद है। किस किस के सिटी में सर्दियाँ आ चुकी हैं मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। सर्दियाँ आने से पहले आप लोगों के साथ एक ऐसे सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ कि इस सर्दियों में आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है। कराची का मशहूर andapaprisoup कह लीजिए या फिर चिकन Papri Soup कह लीजिए, ऐसा मज़ेदार अनोखा सूप आप लोगों ने पहले कभी नहीं ट्राई किया होगा। इस सूप की रेसिपी आप लोगों ने इस सर्दियों में ज़रूर ट्राई करनी है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सूप बनाने के लिए सबसे पहले पैन में हम लोगों ने सिक्स ग्लास के करीब पानी ऐड करना है। जितना आप लोगों ने सूप बनाना हो उस हिसाब से आप लोग पानी की क्वांटिटी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर इसके बाद आप लोगों ने इसमें चिकन ऐड कर देना है। आप लोग चाहे तो यहाँ पे बोनलेस चिकन भी ले सकते हैं और विद बोन भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे वन फिले ले लिया है और ना ये तकरीबन आधा किलो के करीब चिकन होगा, तो आप लोग अपने हिसाब से ना कम ज़्यादा चिकन को कर सकते हैं। फिर इसमें हाफ़ टेबल स्पून नमक ऐड कर देंगे और नमक को आप लोग अपने जायके के मुताबिक कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसको आप लोगों ने एक दफ़ा डाल के मिक्स कर लेना है। अब इसकी हम लोगों ने फ्लेम ऑन कर देनी है। यहाँ पे हम लोगों ने सबसे पहले चिकन को बॉयल कर लेना है। जब हम लोग चिकन को बॉयल कर रहे होंगे तो उसके ऊपर एक झाग आ जाएगी, जो चिकन के अंदर गंदगी वगैरह होगी वो सारी ऊपर आ जाएगी, तो वो झाग हम लोगों ने रिमूव कर देनी है। फिर इसके बाद का हम लोग प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं कि चिकन के ऊपर अच्छे से ना झाग आ चुकी है, तो हम लोगों ने ये झाग हटा देनी है, इसको डिस्कार्ड कर रहे हैं। अब इस चिकन को हम लोगों ने अच्छे से कुक कर लेना है। तो मैं यहाँ पे ना इसको कुक करने के लिए इसको कवर करके रखूँगी तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए, और बहुत ही अच्छे से हमारा चिकन ना गल जाएगा। तो पाँच से सात मिनट बाद का मैं आप लोगों को क्लिप दिखा रही हूँ कि चिकन हमारा अच्छे से ना गल चुका है। अब हम लोग चिकन की बोटी को निकाल के साइड पर रख लेते हैं और इसके अच्छे से रेशे कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर बोनलेस चिकन इसलिए लिया था कि इसके ना बारीक बारीक लंबे लंबे रेशे हो जाएंगे। अगर आप लोग हड्डी वाला चिकन यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप लोगों ने ना इस स्टॉक को जल्दी से छान लेना है, क्योंकि इसके अंदर छोटी छोटी हड्डियाँ आ जाएंगी। अगर बोनलेस यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप लोगों को छानने की ज़रूरत नहीं है। अब चिकन स्टॉक में हम लोगों ने फ्रोज़न कॉर्न ऐड कर देने हैं। मैंने इतना यहाँ पे बॉयल कॉर्न यूज़ करे हैं और ये फ्रोज़न है, पहले से ही बॉयल हुए हुए थे जिनको मैंने फ्रोज़न कर लिया था। अब इसमें आधा कप ऐड कर दिए हैं, आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर इसके बाद आप लोगों ने एक चिकन स्टॉक लेना है, ये बड़ा ईजी ना आपको मार्केट में मिल जाएगा। फिर आप लोगों ने इसको थोड़ा सा मैश करके इसमें ऐड कर देना है। हाफ टी स्पून ही काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे और काली मिर्च के पाउडर को आप लोग अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, जितनी आप लोगों को मिर्चें पसंद हों। फिर इसके बाद जो हम लोगों ने चिकन को अच्छे से बॉयल कर लिया था उसके मैंने रेशे कर लिए हैं और हाफ चिकन में ना सूप में ऐड कर रही हूँ। आधा चिकन हम लोग बचा के रख लेते हैं। देख सकते हैं आप लोग मैंने कितने अच्छे से बारीक बारीक इसके रेशे किए हैं। ये वाले तमाम इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद आप लोगों ने इसको अच्छे से एक दफ़ा मिक्स कर लेना है और इसकी फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम करी हुई है। इसके बाद आप लोगों ने two teaspoon white vinegar add कर देना है और विनेगर भी आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। टू टीस्पून ही आप लोगों ने इसमें चिली सॉस ऐड करना है और मैं यहाँ पे सोया सॉस ऐड नहीं कर रही क्योंकि ना सूप का कलर अच्छा नहीं रहेगा। आप लोग चाहे तो ऐड कर भी सकते हैं लेकिन मैंने ऐड नहीं किया है।
आप लोगों ने तमाम इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के साथ साथ आप लोगों ने इसकी मीडियम फ्लेम कर देनी है। अब इसको हम लोगों ने एक दो बॉयल दिला लेने हैं। जब तक इसमें एक दो बॉयल आ रहे हैं तो क्यों ना हम लोग ना कॉर्नफ्लावर की स्लरी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर लिया है और इसमें हस्ब ज़रूरत पानी डाल के इसको मिक्स करके स्लरी बना लेती हूँ। अगर आप लोगों को सूप ज़्यादा थिक रखना हो तो फिर आप लोग ना कॉर्नफ्लावर की स्लरी को ज़्यादा भी बना के ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये रेशो बिल्कुल परफेक्ट है, आप लोगों ने इसी तरीके से बनाना है। सूप हमारा अच्छे से यहाँ पे कुक हो रहा है। इस स्टेज पे आप लोग नमक इसका ना चेक कर सकते हैं। अगर आप लोगों को नमक कम लगे तो फिर आप लोग ऐड कर दीजिए अपने हिसाब से। मैंने यहाँ पे वन फोर टी स्पून ही नमक ऐड किया है। इसको एक दफ़ा मैं मिक्स कर देती हूँ और इसको एक दो बॉयल दिला लेती हूँ। जैसे ही इसमें एक दो बॉयल आ जाएंगे तो फिर आप लोगों ने जो स्लरी रेडी करके रखी हुई है वो आप लोगों ने ऐड कर देनी है और आप लोगों ने डायरेक्ट चम्मच चलाते रहना है, क्योंकि इसके अंदर ना फिर लम्स भी बन सकते हैं कॉर्नफ्लावर के। आप लोगों ने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको हम लोगों ने तकरीबन तीन से चार मिनट अच्छे से और कुक करना है। ये जैसे जैसे आप लोग कुक करेंगे तो ये गाढ़ा भी होना स्टार्ट हो जाएगा। कॉर्नफ्लावर वाली आप लोगों ने स्लरी ऐड करने के बाद इसको तकरीबन चार से पाँच मिनट अच्छे से कुक कर लेना है। इससे जो है ना कॉर्नफ्लावर का जो पाउडरपन होता है वो अच्छे से ख़त्म हो जाएगा। जब तक ये कुक हो रहा है तो मैं यहाँ पे एक अदद अंडा भी अच्छे से फेंट के साइड पर रख लेती हूँ। ये आप लोगों के सामने मैं करके दिखा रही हूँ। जैसे ही आप लोगों को लगे कि चार से पाँच मिनट में अच्छे से सूप हमारा ना थिक भी हो चुका है और ना अच्छे से ये कुक हो गया है तो फिर आप लोगों ने अंडा इसमें ऐड करना है। लेकिन अंडा आप लोगों ने ऊपर से तार बना के ऐड करना है, क्योंकि इसके अंदर ना अच्छे से बारीक बारीक श्रेड बनेंगे अंडे के। आप लोग अगर एक जगह अंडा ऐड कर देंगे ना तो इसमें ना लम्स पड़ जाएंगे अंडे के, वो अच्छे नहीं लगेंगे। तो आप लोगों ने ऊपर से तार बना के अंडा ऐड करना है और अंडा डालने के बाद आप लोगों ने फिर इसको हल्के हाथ से चम्मच चला लेना है। अंडा डालने के बाद भी आप लोगों ने इसको एक से दो मिनट हल्के हाथ से ना इसको मिक्स कर लेना है और बहुत ही मज़ेदार सा गर्मा गर्म हमारा सूप यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो अब इसको जल्दी से हम लोग डिश आउट कर लेते हैं। ये सूप आप लोगों ने जिसके भी आगे सर्व करना है ना उसके तो मज़े ही आ जाएंगे। गर्मा गर्म मज़ेदार सा हमारा सूप यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो मैंने इसको बाउल में सर्व कर लिया है। ऊपर से आप लोगों ने जो बचा के चिकन रखा हुआ था वो आप लोगों ने ऐड कर देना है, क्योंकि बाज़ार में जो हम लोग ना सूप पीने जाते हैं जो स्पेशली पापड़ी वाला सूप होता है उस तरीके से हम लोग घर में इसको बना रहे हैं। तो आप लोगों ने इसके ऊपर ना अच्छे से भरपूर चिकन डाल देना है और ना फिर इस तरीके से पापड़ी आप लोगों ने लाजमी ऐड करनी है। इसका जो क्रंच आता है ना सूप में ओए हुए वो मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती, लेकिन जब आप इसको ट्राई करेंगे ना तो फिर आप लोग खुद बोलेंगे वाह यार ये तो ओए होए होए वाली रेसिपी हो गई। पापड़ी की रेसिपी मैं अपने चैनल पे पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो आप लोगों ने यूट्यूब पे सर्च करना है papdi recipe by food with Nimra. चाहे कोई भी रेसिपी हो, मैं अपने चैनल पे इतनी मज़ेदार रेसिपी शेयर करती हूँ, तो आप लोगों ने जो भी रेसिपी हो सर्च करना है बस Food with Nimra आगे लगा देना है, तो आप लोगों को मज़ेदार recipes मिलती रहेंगी। इसी के साथ साथ आपने वीडियो को लाइक कर देना है क्योंकि मैंने आपके साथ इतनी मज़ेदार परफेक्ट रेसिपी शेयर की है।
ठंडे ठंडे मौसम में गर्मा गर्म सा हॉट एंड सावर सूप मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो आज मैं आप सबके साथ बहुत ही मज़ेदार आसान हॉट एंड सावर सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बिल्कुल ये रेस्टोरेंट स्टाइल होने वाला है। सूप की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा आसान सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के। सबसे पहले हम लोगों ने चिकन स्टॉक यानी कि चिकन यखनी रेडी करनी है। तो मैंने यहाँ पर विद बोन वाला गोश्त लिया है तकरीबन 300 ग्राम्स के करीब। चिकन के साथ ही हम लोगों ने इसमें साबुत प्याज शामिल कर देना है तकरीबन एक अदद, जिसको मैंने रफली कट कर लिया है। पाँच से छः अदद लहसुन के जवों को भी शामिल कर देंगे। साथ ही इसमें हम लोगों ने साबुत गरम मसाला शामिल करना है, जिसमें मैंने साबुत काली मिर्चें ली हैं, दालचीनी के टुकड़े लिए हैं और थोड़ी बहुत सी लौंग ली है साबुत। वन टीस्पून आप लोगों ने नमक शामिल कर लेना है। नमक की क्वांटिटी आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा आराम से कर सकते हैं। वन टीस्पून ही भर के आप लोगों ने लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर देना है, इससे कलर और फ्लेवर बहुत ही मज़े का आएगा। अब यखनी रेडी करने के लिए इसमें हम लोगों ने चार कप के करीब पानी शामिल कर देना है और मीडियम फ्लेम पे आप लोगों ने इसको तकरीबन आधे से एक घंटे के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देना है कवर करके। ज़बरदस्त सी यखनी रेडी हो जाएगी आधे से एक घंटे में और चिकन भी हमारा अच्छे से गल जाएगा। अब मैं आप सबके साथ आधे से एक घंटे बाद का रिज़ल्ट शेयर कर रही हूँ। ज़बरदस्त सी फ्लेवरफुल सी यखनी रेडी हो चुकी है और चिकन भी बहुत अच्छे तरीके से गल चुका है। अब चिकन स्टॉक को आप लोगों ने अच्छे से छान लेना है ताकि चिकन अलग हो जाए और जो मसाले वगैरह ये सारे ऊपर रह जाए, नीचे अच्छी सी यखनी ना छन जाए। ये आप लोग चेक कर सकते हैं। अब चिकन को हम लोगों ने सेपरेट कर लेना है और जितने भी गरम मसाला बच चुका है, प्याज वगैरह, इसको हम लोगों ने डिस्कार्ड कर देना है। इन तमाम चीज़ों का अच्छे से फ्लेवर यखनी में आ चुका है। अब चिकन को सेपरेट करने के बाद आप लोगों ने इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद आप लोगों ने इसको रेशा कर लेना है, श्रेड कर लेना है। अब बहुत ही मज़ेदार सा हॉट एंड सॉर सूप बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पैन में सबसे पहले three table spoon oil add करेंगे। जो चिकन हम लोगों ने श्रेड करके रखा हुआ था वो आप लोगों ने डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। चिकन को फ्राई करने से ये होता है कि जब हम लोग इसको बॉयल करते हैं यानी कि इसकी स्टॉक रेडी करते हैं तो उसमें अगर आपको ना थोड़ी सी स्मेल आती है, ये स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और इस सूप में जो हम लोग चिकन फ्राई करके ऐड करेंगे ना, ओए होए होए वाला टेस्ट बनेगा। HotnSourSoup में वेजिटेबल्स भी ऐड की जाती हैं, तो इसकी क्वांटिटी आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बारीक काट के ना बंद गोभी ली है, बारीक कटी हुई ही मैंने यहाँ पे गाजर ली है, बारीक कटी हुई मैंने शिमला मिर्च ली है। इनकी क्वांटिटी में यहाँ पे आप लोगों को बता नहीं रही, ये आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा इजीली ले सकते हैं। वेजीज़ को आप लोगों ने अच्छे से सौते कर लेना है एक से दो मिनट के लिए। जैसे ही वेजीज़ अच्छे से सौते हो जाएँ तो फिर जो हम लोगों ने चिकन स्टॉक चिकन यखनी रेडी करके रखी हुई थी वो आप लोगों ने इसमें शामिल कर देनी है। अच्छा, ये ऐड करने के बाद अब आप लोगों ने जितना भी सूप बनाना हो उतना पानी शामिल कर देना है। तो बस मैं यहाँ पे दो ग्लास के करीब पानी शामिल कर रही हूँ क्योंकि इसकी जो क्वांटिटी है यखनी की ये अच्छी खासी है। और साथ इसमें हम लोगों ने एक अदद चिकन क्यूब भी लाजमी शामिल कर देना है, इससे फ्लेवर बहुत ही मज़ेदार सा हो जाएगा।
अब इसमें हम लोगों ने कुछ सॉसेस वगैरह स्पाइसेस ऐड करने तो वो भी नोट डाउन कर लीजिए। टू टेबल स्पून हम लोगों ने इसमें सोया सॉस ऐड करना है, two tablespoon chilli sauce, two tablespoon ही हम लोगों ने इसमें विनेगर ऐड करना है। हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे, वन फोर टी स्पून इसमें नमक शामिल करेंगे, वन फोर टी स्पून कुटी हुई मिर्चें और साथ ही आप लोगों ने four tablespoon chilli garlic ketchup add करनी है। अगर आपके पास सिंपल वाली केचप हो तो फिर आप लोगों ने कुटी हुई मिर्चों की थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा के इसमें शामिल कर देनी है। अच्छे से तमाम चीज़ों को मिक्स करने के बाद ये आप लोगों ने इसमें ऐड कर देना है। सॉसेस चिकन क्यूब में नमक वगैरह ऑलरेडी ऐड होता है तो नमक की क्वांटिटी आप लोगों ने अपने टेस्ट के मुताबिक ही कम ज़्यादा करनी है। अब तमाम चीज़ें ऐड करने के बाद आप लोगों ने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मीडियम फ्लेम पे हम लोगों ने इसको तकरीबन तीस से चालीस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। जितना अच्छा ये पकेगा उतना ही ज़बरदस्त फ्लेवरफुल सा सूप रेडी होगा। अब मैं आप सबके साथ तीस से चालीस मिनट बाद का रिजल्ट शेयर कर रही हूँ। ज़बरदस्त सा सूप रेडी हो चुका है। इसको हम लोगों ने हल्का सा थिक करना है। तो मैं यहाँ पे वन टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लोर का ले रही हूँ। इसमें आप लोगों ने हस्ब ज़रूरत पानी डाल के इसको अच्छे से डिज़ोल्व कर लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स वगैरह ना रहे। कॉर्नफ्लोर स्लरी को आप लोगों ने हाफ ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसके अंदर लम्स वगैरह ना बन पाएँ। बाकी की बची हुई स्लरी को भी डाल के आप लोगों ने अच्छे से मिक्स कर लेना है। कॉर्नफ्लोर स्लरी को ऐड करने के बाद भी आप लोगों ने इसको तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए पकाना है ताकि जो कॉर्नफ्लोर का कच्चापन है वो अच्छे से कम्प्लीटली ख़त्म हो जाए और सूप भी थोड़ा सा थिक होना स्टार्ट हो जाए। लेकिन अगर आप लोगों को लगता है कि सूप अभी बहुत ज़्यादा पतला है तो फिर आप लोग कॉर्नफ्लोर की स्लरी को थोड़ा सा और भी बना के ऐड कर सकते हैं। लेकिन मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा गाढ़ा सूप अच्छा नहीं लगता है। जितनी ये आपको कंसिस्टेंसी दिख रही है ना तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है ना ये बहुत ज़्यादा पतली है। कॉर्नफ्लोर जैसे ही अच्छे से पक जाए तो फिर इसमें हम लोगों ने एक अदद अंडे को अच्छे से फेंट लेना है और अंडे को आप लोगों ने इस तरीके से फैला के ऐड कर देना है। अभी आप लोगों ने स्पून नहीं चलाना, थोड़ा सा अंडे को पकने दीजिए। थोड़ा सा जैसे ही अंडा पकता है तो फिर आप लोगों ने हल्के हाथ से जो है ना चम्मच चलाना है, क्योंकि इसमें जो अंडे का जो ये दिखता है ना लेयरपन वो बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप लोग तेज़ से चम्मच चलाने लग जाएंगे तो ना अंडा बहुत ही छोटे छोटे पीसेस में हो जाएगा और वो दिखने में अच्छा भी नहीं लगेगा। अंडे को भी आप लोगों ने एक से दो मिनट के लिए पका लेना ही। ज़बरदस्त गर्मा गर्म सा hot and sour soup ready हो चुका है। तो इसको जल्दी से आप लोगों ने अब डिश आउट कर लेना है, सर्व कर लेना है। अब रेस्टोरेंट को करें बाय बाय और घर में मज़े मज़े के खाने बनाएं मेरे चैनल से देख के। ये चेक कीजिए, एक एक बाइट में अंडा, चिकन, वेजी, ओए होए होए ज़बरदस्त सूप गर्मा गर्म सा। ऐसे ही आसान और मज़ेदार रेसिपी सीखनी हो तो फिर आप लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों के सामने ऐसी ही आसान आसान recipes आती रहेंगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नेक्स्ट रेसिपी या वीडियो में मिलते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।